समाजवादी पार्टी की संरक्षक और उत्रप्रदेश के पूर मुख्यमंतरी मुलायम सिंग यादप का 2 अक्टूबर को निधन हो गया उन्होंने सुबह 8 बच कर 15 मिनिट पर अंतिम सांसले वे पिछले 22 अगस्त से मेदानता अस्पताल में भरती थे 2 अक्टूबर को उन्हें वेंटिलेटर पर रखा गया सपा संरक्षक के पार्थिप्स चरीड को उत्रप्रदेश के इटावा जिले की सैफ़ई ले जाये जाएगा मुलायम सिंग यादप के निधन के बाद सियासी जगत में शोक की लहर है मुलायम सिंग यादप के निधन पर उत्रप्रदेश सरकार ने तीन दिन की राजकी शोक की गोशणा की है उनका अंतिम संसकार राजकी समान से सैफ़ई में किया जाएगा प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी से लेकर दूसरे नेताओं ने मुलायम सिंग यादप को श्तरधान जली दी है प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी ने मुलायम सिंग यादप के निधन के बाद उनके साथ कई तस्वीरे टूइट की है पियम मोदी ने इसके साथ लिखा यूपी और राष्ट्री राजनीती मुलाइम सिंग यादब ने अलग पहचान बनाई वह एमरजेंसी के दोरान लोकतंत के लिए लड़े बतोर रक्षा मंति उन्होंने भारत को मजबूत बनाने के लिए काम किया देश के हितों के लिए उन्होंने संसद में भी कई एहम बातों पर जोर दिया मुलाइम सिंग यादब ने पूरी लगन से लोगों की सेवा की और जैप्रिकाश्ट नारायन राम मनोहर लोहिया के आदर्शों के पुरचार के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया प्रधान मंतरी मोदी और मुलाइम सिंग यादब के संबंद काफी गहरे थे उन्होंने ट्वीट में उनके साथ तस्वीरों के रूप में यादो का पिटारा साजह किया ट्वीट में पी एम मोदी ने लिखा कि जब हम दोनों मुख्य मंतरी थे तब मेरी मुलाकात मुलाइम सिंग यादप से कई बार हुई वो अच्छे संबंदों का दोर जारी रहा और मैं हमेशा से उनके विचार सुनना चाहता था उनके जाने क्या मुझे दुख है उनके परि मुलाइम तीसरे नंबर पर थे मुलाइम सिंग ने पहलबानी से अपना केरियर शुरू किया वह पेशेशे अध्यापक रहे उन्होंने कुछ समय तक इंटर कॉलेज में पढ़ाया भी उनके पिता उन्हें पहलबान बनाना चाहते थे फिर अपने राजनतिक गुरू को समाजवादी पार्टी की स्थापना की उत्रप्रदेश की सियासत में मुलाइम सिंग यादब का अलग मुकाम था। दियोरे रिपोर्ट यूपी तक। झालग मुलाओ यूपी उनके पार्टी की सिंग यूपी तक।